हेलो फ्रेंस, वेलकम टे ट्वांटीफोर नॉलेजे, ओफिशल लीटूब चैनल, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे यूनियन पब्लिक सर्विस कमिशन, यूपी एसी के एड्मिट कार अपडेट के बारे में, तो फ्रेंस यहाँ पर जो ये अपडेट है, ये फ्रेंस इसके डाउनलोड प्रोसेस के बारे में, और इससे वीडियो को स्टार्ट करने से पहले, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट से मिल सकें, तो यहाँ आपके सामने कुछ इस तरह का जो बॉक्स है, यह ओपन होगा, यहाँ पर देखिए आपको सिविल सर्विसेज प्री एक्जाम 2023 के लिए दो ऑप्शन मिलते हैं, रेडिस्टेशन आइडी या फ्रेंस रोल नंबर, अगर आपके पास रोल नंबर आ गया है, तो ही आप इस टिक करें, बाके अप रेडिस्टेशन नंबर वाले आप्शन पर टिक कर सकते हैं, और अपने जो एडविट कार्ड है उसको डाउनलोड कर सकते हैं, रेडिस्टेशन आइडी भूल गया है, तो फोरगेट रेडिस्टेशन आइडी पर किलिक कीजिए, आपको आपका नाम यहाँ पर देना है, फादर नेम देना है, डेट वबत और ये कैप्चा को डाल कर फ्रेंस आपको यहाँ से सम्मिट कर लेना है, और फ्रेंस रेडिस्टेशन नंबर मिलने के बाद आप रेडिस्टेशन नंबर डेट वबत और ये कैप्चा को डाल कर आप सम्मिट यहाँ स कर देंगे, submit करने के बाद friends आपके सामने देखिए आपका जो फ्रेंस सिविल सेवा प्रारंबिक परिक्षा 2023 का जो pre-exam e-call letter है, यह आपके सामने open हो जाएगा, यहाँ पर आने के बाद friends आपको देखिए सबसे पहरे मिलता है date of exam जो की 28 माई 2023 है, आपको friends आपका नाम, आप आपका photo ID card, आपका father name, mother name और आपको center यहाँ पर मिल जाता है, इसके बाद friends आप नीचे आते हैं, आपका परिक्षा का इस्थान आप देख सकते हैं, इसके बाद friends समय साड़नी में आपको देखिए paper 1 and paper 2 के लिए जो timing है वो आपको मिल जाती है, आप से यहाँ पर कहा गया है परिक्षा इस तलब पर प्रवेश करने के लिए इस प्रवेश पत्र, print out को photo पहचान पत्र, जो की moon मतलब original condition में आपका होना चाहिए, जिसका क्रमांक यहाँ पर उपर दिया गया है, साथ में black pen आपको लेके जाना है इस इप्रवेश पत्र के साथ, और जो भी आपको timing म कोई भी अगर गलती है तो ततकाल संग लोग सेवा आयोग के ध्यान में इसको लेके आए, आपके friends से जो भी registration ID है, परिक्षा का नाम वर्स है वो चेक कर ले, आपका जो भी friends ID proof आपको mention किया गया है, वो ID proof आप लेके जाएंगे, और इस इप्रवेश पत्र को आप लेके ज आए, और आप friends जो COVID की जो guidelines है, उनको fulfill करें, उनको follow करें, यही जानकारी आपको English में भी यहाँ पर मिल जाती है, जो कि आप चेक कर सकते हैं, तो इस वीडियो मैंने आपको update बता दी है, बाकी की जानकारी friends आप video description में jobrasa.com पर जाका check out कर सकते हैं, अगर आपको हमारा यह update पसंद आया है, तो like, subscribe and share जरू कीजिए, बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रही हमारे साथ, देखते रही हमारा YouTube channel, last things for watching.